श्री सिद्धिविनायक सेवा फाउंडेशन द्वारा कई सामाजिक गतिविधियों को सफलतापूर्वक कार्यान्वित किया गया है, जिनमें एक है दीनदयाल थाली। इस सेवा को पाँच साल सफलतापूर्वक पूर्ण हुए हैं। इसी उपलक्ष्य पर 25 अप्रैल को आभार समारोह आयोजित किया जा रहा है। इस समारोह में आरएसएस के सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत, राज्य के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस मुख्य रूप से उपस्थित रहेंगे। ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिषद के दौरान सिद्धिविनायक सेवा फाउंडेशन nagpur व दीनदयाल थाली संचालन समिति के अध्यक्ष संदीप जोशी द्वारा दी गई है।
श्री सिद्धिविनायक सेवा फाउंडेशन द्वारा कई सामाजिक गतिविधियों को सफलतापूर्वक कार्यान्वित किया गया है, जिसकी स्थापना nagpur जिले के हिंगना स्थित श्री सिद्धिविनायक मंदिर में सुखकर्ता दुखहर्ता विनायक से मांगल्य की प्रेरणा से की गई थी। श्री सिद्धिविनायक सेवा फाउंडेशन द्वारा कई सामाजिक गतिविधियां कार्यान्वित है, जिनमें से एक चिकित्सा, जिसमें दीनदयाल थाली पहल की पांचवीं वर्षगांठ के अवसर पर मंगलवार 25 अप्रैल को एक आभार समारोह आयोजित किया गया है, जो उसी पहल का एक हिस्सा है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत और महाराष्ट्र राज्य के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस इनके हाथों संध्याकालीन भरड़ थाली का उद्घाटन किया जाएगा। इस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में दक्षिण nagpur के विधायक मोहन मते, जिलाधिकारी डॉक्टर विपिन इटनकर, मनपा आयुक्त Radhakrishnan B, government medical college and hospital के अधिष्ठाता डॉक्टर राज गजभिये उपस्थित रहेंगे।
श्री सिद्धिविनायक सेवा फाउंडेशन द्वारा मेडिकल परिसर में दीनदयाल थाली की निर्मित साढ़े पाँच वर्ष पहले हुई थी। आज साढ़े पाँच वर्ष के बाद में जब पीछे हम देखते हैं तब ध्यान में आता है कि बिना शासकीय मदद हम साढ़े सोलह लाख लोगों तक पहुँचे हैं। एक समय में रोज 800 से 1000 लोग यहाँ पर भोजन का स्वाद लेते हैं। जो अति गरजू है वो यहाँ पर निश्चित आते हैं। अब सुबह की जो थाली थी हम शाम को भी चालू कर रहे हैं। उसके सिवा corona में जो व्यक्ति जिनका निधन हुआ था, ऐसे 300 परिवारों का पालकत्व हमने लिया है सोबत प्रकल्प के अंतर्गत। उनके 3 परिवारों को हम, अ, हेल्थ कार्ड का वितरण कर रहे हैं। उसके सिवा जो दिव्यांग व्यक्ति है, दिव्यांग बच्चे हैं, जिनके फिजियोथेरेपी के ओर ध्यान देना, रिहैब के तरफ ध्यान देना आवश्यक है, उनको भी सहायता करने का निर्णय हमने लिया है। उसमें भी 3 बच्चों को हम उस दिन हेल्थ कार्ड का वितरण करने वाले हैं। यहाँ पर तेलंगाना, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ से अनेक पेशेंट्स आते हैं, जिनको एशिया के का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज है, व्यवस्था तो है लेकिन पता ही चलता नहीं कि कहाँ पे जाना चाहिए, कैसे जाना चाहिए, कब जाना चाहिए। तो इसलिए दीनदयाल रुग्ण सेवा प्रकल्प के माध्यम से मदद कक्ष हम यहाँ पे प्रारंभ कर रहे हैं। आने वाले मंगलवार को 25 तारीख को शाम को 6 बजे परम पूजनीय डॉक्टर मोहन जी भागवत सरसंघ चालक, माननीय देवेंद्र जी फडणवीस उप मुख्यमंत्री, माननीय इस क्षेत्र के विधायक मोहन जी मते, माननीय जिलाधिकारी, माननीय आयुक्त, इस शासकीय महाविद्यालय के डीन डॉक्टर राज गजभिये, इनके प्रमुख उपस्थिति में ये कार्यक्रम हो रहा है। मैं आपके माध्यम से शहर की जनता को प्रार्थना करना चाहूँगा, अनुरोध करना चाहूँगा कि आप आइए, बिना शासकीय मदद लिए बगैर इस तरीके से प्रकल्प साढ़े पाँच वर्षों से चालू है, उसके अनेक आने वाले उपक्रमों में आप सम्मिलित होइए।
इसके साथ समारोह के दौरान दिव्यांग बच्चों को हेल्थ कार्ड का वितरण भी किया जाएगा। हम सबको पता है कि मेडिकल में न केवल nagpur बल्कि पूरे विदर्भ, मध्य प्रदेश, तेलंगाना से भी मरीज बड़ी संख्या में आ रहे हैं। ये महसूस किया गया है कि एशिया के सबसे बड़े सरकारी मेडिकल कॉलेज में आने वाले मरीजों को कई तरह की समस्याएं होती है, इसीलिए उनकी मदद के लिए सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत इनके हाथों नियमित रूप से दीनदयाल मरीज सेवा परियोजना मदद कक्ष का उद्घाटन भी किया जाएगा। श्री सिद्धिविनायक सेवा फाउंडेशन द्वारा समर्पित दीनदयाल रोगी देखभाल परियोजना कार्यान्वित है। इस पहल के तहत विभिन्न स्थानों पर नियमित रूप से विभिन्न स्वास्थ्य शिविर आयोजित किए जाते हैं। शिविर में लोगों का स्वास्थ्य परीक्षण विशेषज्ञ चिकित्सकों द्वारा किया जाता है और आवश्यकता अनुसार उचित उपचार भी दिया जाता है। इस पहल के तहत अब तक 3000 से अधिक मरीजों का ऑपरेशन किया जा चुका है और इन मरीजों को को निरामय जीवन जीने का मौका मिला है। इसके अलावा फाउंडेशन द्वारा एम्बुलेंस और शववाहिका का प्रबंधन किया गया है। श्री सिद्धिविनायक सेवा फाउंडेशन की अनूठी पहल दीनदयाल थाली nagpur के सरकारी मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल यानी मेडिकल में चलाई जा रही है। मेडिकल में इलाज के लिए आने वाले मरीजों व उनके परिजनों के लिए इस पहल के माध्यम से मात्र 10 रुपए में भोजन की व्यवस्था की गई है। नाम मात्र शुल्क पर चलने वाला ये अन्न आश्रय विगत साढ़े पाँच वर्ष से लगातार चल रहा है। लाखों जरूरतमंद लाभार्थी संतुष्ट मन से संस्थान को आशीर्वाद दे रहे हैं। नागरिकों के आशीर्वाद से साढ़े पाँच साल से चल रहे इस पहल के लिए आभार व्यक्त करने हेतु मंगलवार 25 अप्रैल को आभार समारोह आयोजित किया जा रहा है। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।